दोस्तों नमस्कार, मैं आज़ाद पटियाल आप सभी लोगों का फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज भी मैं आप सभी लोगों के लिए एक छोटी सी मोटिवेशन पोएम लेकर आया हूं। और जो पोएम है वो ज़िंदगी के बारे में है कि ये जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में सब कुछ एक वजह से होता है। ये जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में सब कुछ एक वजह से होता है। कोई तो कुछ कर लेता है, कोई तो कुछ कर लेता है, तो कोई बस रोता है। कोई सपनों को पाने के लिए भागता है, कोई सपनों को पाने के लिए भागता है, तो कोई बस सपनों को देखने के लिए सोता है। कोई सपनों को पाने के लिए भागता है, कोई सपनों को देखने के लिए सोता है। मेरे दोस्त ये जिंदगी है, मेरे दोस्त ये जिंदगी है, देती तो सब है, पर उसी को जो अपने काम में देखता अपना रब है। क्योंकि जिस इंसान ने अपने काम में अपने भगवान को देख लिया, उस इंसान को कामयाब होने से कोई रोक नहीं सकता है। मुमकिन है इस जिंदगी में सपनों को पाना, मुमकिन है इस जिंदगी में सपनों को पाना, होगा पूरा तभी जब तू छोड़ेगा देना बहाना। बहाना बनाना छोड़ना पड़ेगा। होगा पूरा तभी जब तू छोड़ेगा देना बहाना। जिंदगी तो वैसे ही बहुत छोटी है, जिंदगी तो वैसे ही बहुत छोटी है, फिर तू कहेगा कि तेरी किस्मत खोटी है। जिंदगी तो वैसे ही बहुत छोटी है, फिर तू कहेगा कि तेरी किस्मत खोटी है। खोटा कुछ भी नहीं मेरे दोस्त, बस तेरे इरादे और तेरे वादे झूठे हैं। खोटा कुछ भी नहीं, बस तेरे इरादे और तेरे वादे झूठे हैं। यही वजह है कि तेरे सारे सपने टूटे हैं। एक बार वादे और इरादे मजबूत हो जाएं, सारा सपना, जितने भी सपने आपने देखे हैं वो सारे सपने आपके अपने हो जाएंगे। याद रख, याद रख जो हालातों का रोना रोते हैं, याद रख जो हालातों का रोना रोते हैं, वो ऐसे लोग क्या खाक शिखर पर होते हैं। शिखर पर पहुंचने वाले हालातों का रोना नहीं रोते हैं। याद रख जो हालातों का रोना रोते हैं वो क्या खाक शिखर पर होते हैं। अभी भी समय है खुद को जगाने का, अभी भी समय है खुद को जगाने का। तू जाग कर तो देख मेरे दोस्त, तू जाग कर तो देख, दरवाजा खुल जाएगा खजाने का। अभी भी समय है खुद को जगाने का, तू जाग कर तो देख, दरवाजा खुल जाएगा खजाने का। तो thank you, thank you so much, नमस्कार।